लेकिन कुछ लोग बड़ी समझदारी से रिस्क के साथ खेलते हैं, कहते हैं वो रिस्क नहीं थी, बहुत ज़्यादा मायूस है तो वो खुश हो जाए, और अगर बहुत ज़्यादा खुश है तो वो मायूस हो जाए। कि सक्सेस क्या है, फेलियर के बाद का नया चैप्टर, कि रिस्क है तो इश्क है। दोस्तों ध्यान रखिए, आज मैं आपको बताने वाला हूं 5 ऐसे डायलॉग जिन्होंने मेरी लाइफ को बदल के रख दिया है। और यदि आप भी अपनी लाइफ में इन dialogues को ठीक तरीके से इंप्लीमेंट करते हैं तो आपका जीवन भी पूरी तरह से बदल जाएगा। कहते हैं कि scam 92 कहीं ना कहीं एक नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू को दिखाती है, अनएथिकल चीज़ों को दिखाती है। लेकिन मैंने कहा था ना, अगर आप पॉजिटिव माइंडसेट के व्यक्ति हैं तो आप हर परिस्थिति से बेहतर चीज़ों को निकालकर अपने जीवन में उसका अनुकरण करके बहुत आगे बढ़ जाएंगे। तो सबसे पहला डायलॉग
सक्सेस क्या है? फेलियर के बाद का नया चैप्टर।
कि सक्सेस क्या है, फेलियर के बाद का नया चैप्टर। कहते हैं अगर जीवन में आगे बढ़ेंगे तो विपरीत परिस्थितियां भी आएंगी, लेकिन जो लोग विपरीत परिस्थितियों के सामने घुटने नहीं टेकेंगे उनकी जीत निश्चित होगी। इसीलिए हमेशा अगले चैप्टर का इंतजार जरूर करें, क्योंकि फेलियर के बाद आने वाला हर चैप्टर आपको सफलता के नई बुलंदियों तक ले जाएगा। एक बार की घटना है कि अकबर अपने दरबार में बड़े मायूस बैठे हुए थे और मायूस बैठे बैठे उनके मन में एक विचार आया। उन्होंने बीरबल से कहा कि कोई एक ऐसी बात कहो जिसको सुनकर अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा मायूस है तो वो खुश हो जाए, और अगर बहुत ज़्यादा खुश है तो वो मायूस हो जाए। तो बीरबल ने कहा कि ये वक्त गुजर जाएगा। ठीक उस तरह से आज यदि आपके जीवन में बहुत खुशी है तो ध्यान रखिएगा, आने वाले समय में कई बार विपरीत परिस्थितियां भी आ सकती है, और यदि आज आप विपरीत परिस्थिति में तो आपका जीवन खुशहाली की ओर बढ़ने के लिए तैयार हो चुका है। नेक्स्ट जो डायलॉग है ना, वो बहुत फेमस हुआ है
रिस्क है तो इश्क है।
कि रिस्क है तो इश्क है। दोस्तों ध्यान रखिए, यदि आप सफलता पाना चाहते हैं तो सफलता को हासिल करने के लिए आपको रिस्क लेना होगा। लेकिन कुछ लोग बड़ी समझदारी से रिस्क के साथ खेलते हैं, कहते हैं वो रिस्क नहीं, वो कैलकुलेटेड रिस्क लेते हैं। उनको पता होता है कि यदि उस रिस्क में मैं हार भी गया तो मैं पूर्ण रूप से नहीं हारूंगा, बहुत सारी चीज़ें मुझे लाइफ में नई लर्निंग के रूप में मिलेगी, और दोबारा से जब मैं प्रयास करूंगा तो जीरो से नहीं, अनुभव से शुभारंभ करूंगा। इसीलिए कहते हैं कि रिस्क है तो इश्क है। अगला जो डायलॉग है वो और भी प्यारा है।
ओल्ड स्कूल हो या न्यू स्कूल, सबके सिलेबस में एक सब्जेक्ट कॉमन होता है, प्रॉफिट, और वो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है।
इसमें कहा है कि ओल्ड स्कूल हो या न्यू स्कूल, सभी के सिलेबस में एक चैप्टर कॉमन है और वो चैप्टर है प्रॉफिट। ध्यान रखिए, आप यदि निरंतर प्रयास करते हैं तो आपकी जीत निश्चित होगी और आपकी जीत ही आपको बेशुमार प्रॉफिट दिलाएगी। इसीलिए कभी भी परिस्थितियों के सामने घुटने ना टेकें, निरंतर प्रयास करते रहें, जीत आपकी निश्चित होगी। कि इमोशन में तो इंसान हमेशा गलती करता है। ध्यान रखिए, जीवन के बहुत सारे फैसले हमें इमोशन से नहीं, अपनी बुद्धिमत्ता से लेने चाहिए, अनुभव के आधार पर लेने चाहिए। या जो लोग उन अनुभव के आधार पर सफलता हासिल कर चुके हैं उनसे ज्ञान लेकर अपने अनुभव को बढ़ाना चाहिए। इसीलिए कभी भी इमोशन में ना बह जाएं। आप अपने मन को एकाग्रचित करके लक्ष्य प्राप्ति की ओर निरंतर प्रयास करेंगे तो आपको कामयाबी जरूर मिलेगी।
अरे बिजनेस में सैचुरेशन आता है, दिमाग में थोड़ी आता है, वो तो चलता है कि नहीं?
कहते हैं कि बिजनेस में तो सैचुरेशन आता है, लेकिन दिमाग में थोड़ी, दिमाग तो हमेशा चलता रहता है। वास्तविक परिस्थिति अर्थव्यवस्था की कैसी भी हो, सैचुरेशन हो, बहुत ज़्यादा सक्सेस हो, प्रॉब्लम्स हो, लेकिन ध्यान रखिए वो जो सैचुरेशन है वो एक लिमिटेड ड्यूरेशन के लिए है। माइंड कभी भी सैचुरेट नहीं होता, वो तो निरंतर चलता रहता है। ज़रूरत है तो अपने दिमाग को एकाग्रचित रख के उसकी एबिलिटी पर विश्वास करके निरंतर प्रयास करने की, और एक दिन जब वो सैचुरेशन खत्म होगा तो आप भी अपार सफलता हासिल जरूर करेंगे। दोस्तों, harshad mehta ने scam 92 में जो भी किया, आप उससे प्रेरणा ना लें, आप उसकी लाइफ के उसके सेल्फ डिसिप्लिन के बारे में देखें कि वो कितना वेल डिसिप्लिन है, कितने बड़े उसके विजन है, कितना बड़ा रिस्क लेने के लिए तैयार है और कितना कॉन्फिडेंट है। अगर ये चार बातों का समावेश अगर आप अपनी लाइफ में करते हैं तो आप भी हर फील्ड में अपार सफलता हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी सुझाव बाकी सभी व्यूवर्स के लिए है या आप हमें कुछ गाइड करना चाहते हैं तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आप सभी के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।